राइस्तान सरकार की और से शुरू की गई बामसा डिजिटल परिवार योजना के तैट जिले के करीब साड़े 5 लाग परिवारों को स्मार्टफोन देकर उन्हें ऑनलाइन योजना से जोड़ा जाएगा समिवार को वार 11 में पार्षद रमे सोनी के मेतत में सिक्षा राज्यमंती वासुद देव्लानी दुआरा 48 बामसा कापदारी महिलाओं को मोडाल बाटे गए बामसा कापदारी परिवार को 500 रुपे की राशी दो किस्तों में स्मार्टफोन खरीदने और इंटरनेट कनेक्टिविटी लेने के लिए सीधे परिवार के बैंक खाते में राशी हस्ता अंतरत की जाएगी इस योजना के तएप पूरे गाजे में राश्टे खात सुरक्षा दीमियम के तएप चैनित सभी बावशा कापदारी परिवारों को डिजिटल माधियम से जुडने पर 1000 रुपे की राशी प्रश्चान के रूप में दी जाएगी प्रधान मंत्री जी की जो डिजिटल इंडिया का सौपना है उसे साकार करने के लिए जो भामाशा योजना में है और जिनका नाम खात सुरक्षा में जुड़ा हुआ है ऐसे लोगों केवर 91 रुपे में याज मुबाईल हमने दिये हैं और उसके साथ जो बाकी भामाशा उनको एक असार फिचाने में इस प्रका मुबाईल देकर के जो संचार माध्यमों से प्रत्यक विक्ति के बीच में सुमवाद इस्थापित हो सके हमसा लोग सारी बातों के साथ जुड़ सके ऐसा जो एक गरी तपका है जो कभी नहीं सूचता है कि मैं कभी मुबाईल खरी सकता हूँ ऐसे लोगों को अब मुबाईल देने के ये यूजना के तहत आज वाड 11 में हमारे जो पारशद हैं प्रमेजी सोनी इनके प्रयासों से लकुन जो यूग्य स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के रहे यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमे कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें